नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आपका दबंग दोस्त हर्षवर्धन भैया देशमुख, पुणे महाराष्ट्र से। और आज हम देखेंगे history of legal profession in India. तो दोस्तों, बहुत दिन हो गए मैंने कुछ वीडियोस बनाए नहीं थे क्योंकि मेरे भी एग्ज़ाम शुरू थे, तो कुछ वीडियोस बना नहीं पाए, आपको नोट्स नोट्स जो है वो दे नहीं पाए। तो आज हम शुरू करने वाले हैं Professional Ethics and Contempt of Court इस सब्जेक्ट की लेक्चर सीरीज़, नोट्स सीरीज, जिसमें हम आपको 10-12 पार्ट्स हो गए लगभग, तो 10-12 उससे भी ज़्यादा हो सकते हैं। तो I hope वो आपको पसंद आएगी और देखेंगे। आज का हमारा पहला ही पार्ट है जिसमें हम देखेंगे history of legal profession in India, जो कि चार स्टेजेस में बटा हुआ है। डेवलपमेंट एक होता है Ancient India में, एक है Medieval India India में, British India और India आफ्टर और है legal profession of India after Independence. तो आज हम देखेंगे legal profession in ancient India and medieval India. ये दो पॉइंट्स हम आज ही देखेंगे। यार उसमें पाँच छः सिक्स वो गलत सीरियल नंबर डाल गया है, तो I hope आप इतने समझदार तो हो। <laughs> तो दो जो पॉइंट्स है हम आज देखेंगे और रिमेनिंग दो जो पॉइंट्स है वो दो पार्ट में अगले पार्ट्स में देखेंगे। तो ठीक है, चलते शुरू करते हैं history of legal profession in India. और इस भैया की गारंटी है आपको कि नोट्स आपको पसंद आएंगे और अच्छे खासे मार्क्स आप एक्वायर करोगे, हंड्रेड परसेंट करोगे। तो history of legal profession in India. The legal profession is one of the uh, is one of society's oldest and most esteemed professions. Those engaged in the in the legal profession are commonly known as advocates or lawyers. Duties of an advocates uh, duties of an ad- advocate are multifaceted and encompass various aspects of legal practice. When representing a client, an advocate must diligently collect and analyze blah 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 blah. तो इतना कुछ मैं रीड नहीं करता हूँ, आपको यही कुछ बताया कि एक अच्छा खासा एक प्रेशियस प्रोफेशन वो मतलब Ancient period से ही रहा, Ancient period से ही है। तो Advocate तो और लॉयर उसको कहा जाता है, और वो क्या काम क्या करता है कि रिप्रेजेंटेशन करना क्लाइंट का, थोरो रिसर्च करना, थोड़ा थोड़ा बहुत पुरानी जजमेंट्स को रीड करना, लीगल डॉक्ट्राइंस को समझना, उसको अप्लाई करना वगैरह वगैरह काम जो है वो Advocate और लॉयर करते हैं वाइल रिप्रेजेंटिंग क्लाइंट। तो जजेस को मदद हेल्प करना कि जिसके वजह से वो एक फेयर जजमेंट दे पाए, ऐसा कुछ मतलब आप अपने शब्दों में लिख सकते हो कुछ भी, मतलब Advocate क्या होता है, उसका काम क्या होता है, समझ रहे हो? तो ये कुछ है। तो डेवलपमेंट पर सीधी बात, नो बकवास। Development of legal profession can be divided into four phases. एक पहला फेज है, पहला फेज है Ancient India में, Medieval India में, तीसरा है कि British ईस्ट India में कौन से चेंजेस आ गए, और फिर legal profession of India after Independence जो कि हमारी अभी की। तो आज के हम आज हम देखेंगे सिर्फ Ancient India और Medieval India, और बाकी के पार्ट्स I hope आप देखेंगे।
जल्दी डालूँगा मैं। तो legal profession in India in ancient and medieval period. तो basically ancient India, ancient India में क्या आप, मतलब आप भी अंदाज़ा लगा सकते हो कि क्या हो सकता है कि, तो बेसिकली क्या था, एक धर्म, धर्मशास्त्र, एक रिलीजियस बेस कम्युनिटी, कम्युनिटी थी पुराने ज़माने में। तो जो अ, कानून था वो भी कहा था रिलीजियस टेक्स्ट पर बेसिस था। लोकल पंचायत, पंचायत भी उस वक्त, वो, उस वक्त थे जिसके जो लोकल हेडमैन है या जो एल्डर है उस कम्युनिटी में, वो एक इंटरमीडिएरी मतलब एक मध्यस्थ, मध्यस्थी का काम निभाते थे कि रिजॉल्व डिस्प्यूट करने के लिए। और रॉयल कोर्ट्स भी थे, क्योंकि राजे रजवाड़े थे, किंग्स थे, तो किंग्स के रॉयल कोर्ट्स भी Ancient Period में थे। तो एक हो गया ओवरव्यू। तो चलिए पढ़ते हैं Dharmashastra and legal scholars. During ancient India legal principles were primarily derived from the Dharmashastras, which were ancient Hindu legal texts. Prominent among them were Manusmriti, Manusmriti, Yajnavalkya Smriti, Narada Smriti. तो बेसिकली हिंदू, अब कहोगे कि हिंदू टेक्स्ट ही क्यों, क्योंकि हम मतलब माना जाता है कि भारत क्या है, एक हिंदू राष्ट्र था मतलब पहले से ही, तो तब तक, और मुसलमान थे वो बाद में आए थे, तो समझ रहे हो। तो इसलिए जो पुराना लॉस थे, लॉस थे तो वो हिंदू लीगल टेक्स्ट पर बेसिस थे। उसमें बेसिकली लीगल टेक्स्ट में उसमें फेमस है मनुस्मृति है, याज्ञवल्क्य है, नारदा स्मृति है, फेमस कुछ है। और उस वक्त ब्राह्मण्स थे, जो पंडित ब्राह्मण्स थे, वो क्या काम करते थे, उसको इंटरप्रिटेशन करने का काम कर-, करते थे उस लीगल टेक्स्ट को। तो बेसिकली वो उस ज़माने के जजेस थे या लॉ ऑफिसर्स थे, समझ। तो फिर Brahmins played a significant role in interpreting and applying this text effectively, functioning as a legal scholar and advisor. तो ब्राह्मण्स, ब्राह्मण्स क्या थे उस ज़माने में, लीगल स्कॉलर्स एंड एडवाइजर्स थे, क्योंकि वही, वही उस ज़माने में पढ़ते थे या ज्ञान अर्जन करते थे, समझ रहे हो? फिर आता है local panchayat in addition to Brahmin scholars. Brahmin scholars भी है, लेकिन in addition to Brahmin scholars local self governing bodies उस, उस वक्त भी क्या थी, अ, अ, मतलब उस वक्त भी थी और आज के वक्त भी है। Played a crucial role in settling disputes in community level, ठीक है। And these panchayat, panchayat consist of respected members of the community and help in resolving disputes according to the customary law. क्योंकि रिस्पेक्टेड मेंबर्स उसमें क्या करते थे, एज अ जज का काम करते थे बोल सकते हैं। क्योंकि अगर रिस्पेक्टेड मेंबर्स हो तभी तो पार्टीज उसको मतलब, अ, एक, अ, उसको ऑबे करेंगे उनके डिसीजन को, वरना <laughs> रिस्पेक्टेड मेंबर ना हो तो हमको भी कोई, को, कोई पूछता है क्या। <laughs> तो royal courts in ancient India, rulers and kings also had their own courts where disputes were resolved and justice was administered. These royal courts often had a official trained officials trained in legal matters. तो बेसिकली वो राजा का दरबार है भाई, राजा का रॉयल Court है, तो उस पर कभी कभार मतलब एक ट्रेंड ऑफिशियल भी रहा, अ, रहते थे।
लीगल मैटर्स की सुनवाई कर, करते वक्त। तो फिर आता है medieval period. Medieval period में फिर आता है इकोनॉमिक इन्फ्लुएंस, मुगल पीरियड आता है, यूरोपियन इन्फ्लुएंस आता है। लेकिन उस ज़माने में भी लोकल कस्टमरी लॉ पर बेस्ड जो रूरल एरियाज के जो एक सिस्टम थी रूरल रूरल एरियाज में, वो तब भी बरकरार थी, अब भी बरकरार है। तो medieval period में देखेंगे इस्लामिक इन्फ्लुएंस। इस्लामिक इन्फ्लुएंस मतलब क्या हुआ कि जैसे जैसे अब आएगा, आएँगे मुस्लिम्स, मतलब शरिया लॉ आएगा अब। तो एक इन्फ्लुएंस शुरू हुआ दिल्ली सल्तनत से लेकर जो एक इस्लामिक इन्फ्लुएंस शुरू हुआ, तो उसका भी एक अच्छा खासा इम्पैक्ट हमारे Legal Profession पर पड़ा हुआ, पड़ा ही हुआ, पड़ा हुआ दिख, दिखाई देता है। तो उस पर जैसे ब्राह्मण्स थे हिंदूज में, वैसे यहाँ पर आता है काजी, जो कि एक इस्लामिक जज और जूरिस्ट का रोल निभाता है। तो फिर है local, despite local customary law, despite the influence of Islamic law, local customary laws and practices continue to be prevalent. मतलब इस्लामिक इन्फ्लुएंस था, फिर भी local customary law and practices क्या थे, चले आ रहे थे, specially in rural areas. Local headman, headman and elders of often acted as intermediaries in resolving dispute based on this customary laws. तो उसमें इंपॉर्टेंट रोल कौन प्ले करता था, एक लोकल हेडमैन या फिर जो एल्डर है उस कम्युनिटी में, उस एरिया में, तो उसको एक एज प्रेसिडेंट हुआ का या या जज भी बोल सकते हो आप, एक, काम करता था। तो मुगल पीरियड आया, फिर मुगल पीरियड में एक more centralise system of justice establish हो गई, और जो Mughal rulers establish their courts, उन्होंने उनके कोर्ट्स भी इस्टेब्लिश किए थे। और उस पर जो एज अ लीगल ऑफिशियल था वो था काजी था, जो कि इस्लामिक लीगल मैटर्स में हेल्प करता था while deciding civil and criminal cases. ठीक है, फिर आता है यूरोपियन इन्फ्लुएंस, मतलब कि British ईस्ट इंडिया कंपनी और बहुत सारे जो देश है अलग अलग, पोर्तुगीज़ वगैरह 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 वगैरह, वो सब आए थे। तो यूरोपियन इन्फ्लुएंस भी हमारे सिस्टम पर पड़ने लगा था। उसमें प्रोमिनेंट या कुछ इंपॉर्टेंट बोले तो फिर सिर्फ ब्रिट-, British ही बोल सकते हो, क्योंकि उसी का इंग्लिश लॉ जो इंग्लिश कॉमन लॉ, उसके जो प्रिंसिपल्स है आज भी हम हमारे जस्ट मतलब एडमिन जुडिशियल सिस्टम में है, उसको हम फॉलो मतलब लीगल जुडिशियल में वो फॉलो किए जाते हैं। और मॉडर्न जुडिशियल सिस्टम मतलब जो बेस्ड है वो हमारी British ज़माने की जो जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन है, एडमिनिस्ट्रेशन था, उसी पर बेस्ड है हमारा मॉडर्न जुडिशियल सिस्टम भी, समझ रहे हो। मतलब बहुत हद तक मॉडिफिकेशन भी हो चुका है, लेकिन एक हमारा एक फंडामेंटल बोल सकते हो हमारा British ईस्ट इंडिया मतलब British, ब्रिटिशर्स का जो था जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन, वो एक फंडामेंटल है हमारे लिए। It is important to note that legal profession in ancient and medieval India was diverse and varied across re-, uh, regions. तो हमारा भारत देश बहुत बड़ा है, समझ रहे हो, तो हाँ, बहुत सारे धर्म, जाति, बहुत मतलब बहुत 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 सारे डाइवर्सिफिकेशन है हमारे। तो जो सिस्टम भी थी वो अलग अलग रीजन में अलग अलग हो, हो, होती थी मतलब। And the transition from traditional legal system to the modern legal system under British colonial rule marked a significant transformation in India's legal system, India's legal history. तो बेसिकली जो ट्रांजिशन है from traditional legal system to modern legal system, वो वो किस ज़माने में हुआ? तो British कॉलोनियल कॉलोनियल रूल में हुआ था। एक वो एक इम्पोर्टेंट हिस्सा है हमारे लीगल हिस्ट्री में। तो ये था हमारा Legal Profession का development in ancient and medieval period. तो ये जो है changes under legal profession during British rule, ये जो पॉइंट है यानी कि legal development of legal profession in British India, तो हम आगे के पार्ट में देखेंगे, उसकी भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भेज दूँगा। तो I hope अगर आपको इसके जो नोट्स है वो चाहते हो, मतलब ये जो वीडियो में आपको दिख रहा है, तो वो मैंने आ, मेरे वेबसाइट पर एक ब्लॉग साइड है, Articles और Blogs में डालता रहता हूँ, उस पर आपको ये मिलेगा। उसके भी डिस्क्रिप्शन लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। और अगर आप मुझसे बातें करना चाहते हो, मतलब बातें मतलब कि एज ए कोई एक कम्युनिकेट करना चाहते हो, तो मेरा Dabangg Lawyer at the rate Dabangg Lawyer Instagram page है, उस पर आप मुझे टेक्स्ट कर सकते हो। उसकी भी लिंक मैंने भेज आ, मतलब डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। और सिर्फ हाई मत करना यार, हाई का बहुत सारे लोग हाई हाई करते तो मुझे बोर लगता है। तो अगर कोई आ, आपको हेल्प चाहिए तो पूरा डिटेल में आप मुझे टेक्स्ट करना, क्योंकि तभी मैं आपको देखूँगा और पढ़कर रिप्लाई करूँगा। या सिर्फ हाई हाई भेजोगे तो मैं कुछ नहीं करने वाला भाई। <laughs> और अच्छे खासे फॉलोअर्स भी है तो बहुत सारे मैसेजेस भी रहते, लगभग एक डेढ़ लाख फॉलोअर है, मतलब एक डेढ़ लाख। तो मुझे भी मुश्किल होती है कि भाई किस किस को हाई से हाई का रिप्लाई हाई कैसे मैं कर, समझ रहे हो ना। तो अगर कोई हेल्प चाहिए तो पूरा टेक्स्ट भेज कर मुझे भेज देना, डीएम कर देना बेसिकली। तो चलिए बढ़ते हैं, मतलब अब निरोप लेते हैं आपका, ये हमारा कल का पॉइंट, ठीक है। तो चलिए बाय बाय।